Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं प्रतिभा। मेरे channel Kanpur kitchen and vlog में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है।
फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी एकदम खिली खिली sevai upma. और इस sevai upma की खास बात ये है कि आपको सेवई को उबालना भी नहीं पड़ेगा। तो बिल्कुल परफेक्ट नाप के साथ हम इस sevai upma को बनाने वाले हैं। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। sevai upma बनाने के लिए गैस में मैंने एक नॉनस्टिक की कढ़ाई रखी हुई है। इसमें हम एक कप की जितनी सेवई डाल देंगे। आप नाप का ध्यान रखिएगा। तो ये देखिए, अब हम लो टू मीडियम फ्लेम के बीच में इस तरह से चलाते हुए तीन से चार मिनट तक सेवई को अच्छे से रोस्ट करेंगे। बिना घी या तेल के आपको इसे रोस्ट करना है। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि इसका कलर कुछ इस तरीके का हो जाएगा। तो मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया हुआ है। अब वापस उसी कढ़ाई में हम दो चम्मच की जितना घी डालेंगे। हम इस upma को घी में बना रहे हैं, आप चाहें तो इसे तेल में भी बना सकते हैं। तो थोड़े से हमने इसमें मूंगफली के दाने डाले हुए हैं। दानों को भी हम एक से दो मिनट तक भून लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, दानों का कलर हल्का सा चेंज हो गया है, दाने भुन गए हैं। तो अब हम इन्हें एक कटोरी में निकाल लेंगे। अब बचे हुए घी में हम आधा छोटी चम्मच राई डालेंगे, एक छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे, आठ से दस करी पत्ते डालेंगे और जीरा और राई को अच्छे से फूटने देंगे। तो ये देखिए, राई अच्छे से फूट चुकी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज को भी हमें हल्का गुलाबी होने तक भूनना है। दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। तो मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, जितना तीखा आप पसंद करते हो। तो प्याज हल्की सी भुन गई है। तो अब हम इसमें डाल देंगे ये आलू। एक आलू को हमने इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़े में काटा हुआ है। अगर आप इसमें और भी वेजिटेबल्स डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। आधा इंच का अदरक का टुकड़ा था जिसे हमने फाइनली चॉप करके डाला हुआ है। आप चाहें तो कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए, ये अच्छे से भुन गया है, आलू भी अच्छे से भुन गई है। तो अब हमने डाला हुआ है एक बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर। टमाटर को भी अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। अब हम इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर मैंने डाला हुआ है और आधा छोटा चम्मच हमने इसमें डाला हुआ है जीरे का पाउडर। तो देखिए, इन सारे मसालों को हम आधा से एक मिनट तक भून लेंगे। इसके बाद हमने जो सेवई रोस्ट करके रखी हुई है वो डाल देंगे और मसाले के साथ इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए, मैंने मसाले के साथ मिक्स करते हुए एक मिनट तक इसे पका लिया हुआ है।
अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो जिस कप से नाप के हमने एक कप सेवई ली हुई थी, उसी कप से नाप के हमें डेढ़ कप पानी डालना है। तो नाप का ध्यान रखिएगा, तभी आपकी जो सेवई बनेगी वो एकदम खिली खिली बनेगी। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर देंगे, स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे, मिला देंगे एक बार फिर से अच्छे से ताकि नमक भी अच्छे से मिल जाए। ये देखिए अब हम लो टू मीडियम फ्लेम के बीच में सेवई को पाँच से सात मिनट तक इस तरह से धीमी आंच में पकने देंगे। शुरुआत में फ्लेम को थोड़ा सा हाई रखें, इसके बाद लो कर दें। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने फ्लेम को एकदम लो कर दिया हुआ है और इसे हम पाँच से सात मिनट तक पका लेंगे। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी एकदम खिली खिली सेवइयाँ बनके तैयार हैं। बहुत ही टेस्टी है। आप चाहें तो इसे और भी ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए आप अपनी पसंद की वेजिटेबल्स डाल सकते हैं। थोड़ा सा नींबू का रस डाल देंगे और बाद में हम इसमें डाल देंगे मैगी एंड पास्ता मसाला। आप चाहें तो सिर्फ मैगी मसाला जो आता है वो डाल सकते हैं। मैंने इसमें पास्ता मसाला डाला हुआ है, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। ऊपर से हमने जो मूंगफली के दाने भून के रखे हैं वो डाल देंगे। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी एकदम खिली खिली sevai upma बनके तैयार है, जिसे हमने बिना बॉयल किए हुए बनाया हुआ है। और इस तरह से सेवइयाँ भून कर बनाने से उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो आप भी इस तरीके से एक बार sevai upma की रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ।